दोस्तों क्या आप मेरी तरह यूट्यूबर हैं और एक अच्छा wireless mic ढूंढ रहे हैं? तो दोस्तों ये ब्लैक बॉक्स में निकला है ये एक्वाटिक्स का mic, Xtreme Acoustics का mic. सब कुछ इस mic के बारे में बात करेंगे। अभी आप जो video देख रहे हैं वो Vivo V21 से देख रहे हैं और उसी का mic है। तो mic टेस्टिंग है, mic कितनी देर में चार्ज हो जाता है, इधर अंदर क्या क्या निकलता है और कितनी दूरी तक चलता है, सब कुछ इस video में आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट की स्टाइल में ये video शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आप मेरा वॉइस सुन रहे हैं वो Vivo V21 mobile से सुन रहे हैं और video की क्वालिटी भी आप देख सकते हैं। एक दोस्तों आपके इसके ऊपर बॉक्स पूरा मिलेगा और इसके अंदर आपको ये केस मिलेगा। केस काफ़ी अच्छा, हार्ड केस, अच्छी क्वालिटी का केस आपको दोस्तों मिलेगा। और दोस्तों जैसे जैसे ही आप केस को ओपन करेंगे इसके अंदर आपको तीन केबल मिलेंगे। ये जो केबल है मोबाइल टू मोबाइल कनेक्ट करने के लिए है। अगर three point five M M jack है तो ठीक है, वरना आपको एक एक्सटेंडर ऐसा आपका परचेस करना होगा। ये तो शायद मोबाइल कंपनी, ये Vivo V21 में मुझे साथ में ही आया था। और दोस्तों मुझे Vivo V21 में कोई भी एक्स्ट्रा कैमरा एप्लीकेशन इस mic को यूज़ करने के लिए या किसी और mic को यूज़ करने के लिए नहीं लगानी पड़ती, वो डायरेक्टली यूज़ हो रहा है। तो शायद अगर कैमरा वर्क ना करे तो आपको थर्ड पार्टी कैमरा ऐप जैसे कि ओपन कैमरा करके आती है वो लगानी पड़ेगी। तो अगर three point five M M jack नहीं है तो कोई डरने की बात नहीं है, ये इस तरीके से लगेगा। अभी मैं आपको लगा कर भी दिखाऊंगा एक दूसरे मोबाइल में और इसकी क्वालिटी भी हम टेस्ट करेंगे। और दूसरा दोस्तों जो इसके साथ वायर है वो है चार्जिंग केबल, ठीक है। बहुत सारे टिप्स इस video में मिलने वाले हैं जो शायद ही आपको किसी video में मिलेंगे, because मैंने जो है एक्चुअल छः महीने के यूज़ के बाद इसमें कुछ प्रॉब्लम फेस की और वो मैंने रिजोल्व करवाई कंपनी के पास, वो भी आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो ये एक छोटा सा चार्जिंग केबल आप लोगों को मिल रहा है, टाइप सी है, टाइप सी ही इसके अंदर दोस्तों चार्जिंग के लिए दिया हुआ है। तो ये एक चार्जिंग केबल, मतलब ये दो तो अगर आप मोबाइल से शूटिंग करते हैं तो आपके लिए ये काम के हैं। और ये है कैमरा से आपके फ़ोन को कनेक्ट करने का, इसमें three point five M M jack का कनेक्शन है और अगर कैमरा का कनेक्शन है तो दोस्तों टी आर एस केबल का यहाँ दिया हुआ है, टी आर एस और टी आर आर एस, ठीक है। तो ये हो गए तीन केबल मिलते हैं और दो आपको डिवाइस। पहले डिवाइस की Build qulaity की दोस्तों बात करते हैं। ये जो Build qulaity मुझे काफ़ी अच्छी लगी, ठीक है। और ये है हमारा रिसीवर जो या तो कैमरे में लगेगा या मोबाइल में लगेगा, और यहाँ पर आपका three point five M M jack लगेगा। और सिंक करने के लिए दोस्तों कुछ आपको करना नहीं है। आ, सिंक के लिए यहाँ पर आप लोगों को दिया गया है एक ऑप्शन दोस्तों, ये सिंकिंग का ऑप्शन दिया गया है, बस ये दबाना है जब लग जाए तो, और अनसिंक करना है तो ये लगाना है। यहाँ पर हमने देख लिया। और इस साइड पर दोस्तों ऑन ऑफ बटन है और चार्जिंग पॉइंट है। तो ये आप जैसे ही ऑन करेंगे, देखिए ये ऑन हो गया, लेकिन अभी इसका सामने वाला रिसीवर जो है वो ऑन नहीं हुआ है, तो वो हम देखते हैं। अब दोस्तों हम जो हैं वो ट्रांसमीटर को देख रहे हैं। ट्रांसमीटर में कौन से ऑप्शन है, जैसे रिसीवर में आपने ऑन ऑफ देखा वैसे ही कुछ है। यहाँ पर चार्जिंग ऑप्शन है, अभी ये ऑन है, ठीक है।
जैसे ही बैटरी ख़त्म हो जाएगी, थोड़ी देर में रुक गया था, देखिए इसकी जो है वो बैटरी मैंने ड्रेन आउट कर दी क्योंकि इसको मैंने ऑन रख दिया था। तो जब भी आप अपने इस रिसीवर को या ट्रांसमीटर को रखते हैं तो खास ख्याल रखें कि इसकी आपने ध्यान से इसको बंद किया हो, वरना बैटरी ड्रेन आउट हो जाएगी। कितनी बैटरी चलती है वो भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। तो अभी इसमें बैटरी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको दूसरे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप अपने मोबाइल का के साथ एक्स्ट्रा वायर अगर Lavalier mic आप अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दोस्तों सिंकिंग का ऑप्शन है और यहाँ पर आप इसको कट का ऑप्शन भी है अगर आप इसका सिंक ऑफ करना चाहते हैं तो ये दो बटन और ये दिया हुआ है। और अब इसका माइक का आवाज़ भी दोस्तों मैं आपको सुन के दिखाऊंगा कि कैसा माइक का आवाज़ है, कितने डिस्टेंस तक चलता है। तो पहले इसको हमें चार्ज करना होगा, तो चार्जिंग में किस तरीके से क्या फीचर है वो भी बहुत अच्छे हैं, वो मैं आपको बताता हूँ और उसमें भी कुछ टिप्स है, ठीक है। वीडियो तो आपको अनबॉक्सिंग और रिव्यू सब देंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म रिव्यू है, इसके साथ क्या प्रॉब्लम आ सकती है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो चलिए अब दोस्तों इनको चार्जिंग में लगाते हैं। तो हमने इसको लगा दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, खास करके मैंने बताया आपको फास्ट चार्जर यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल जो होता है वो यूज़ करना है, बाकी केबल तो आपको इसके साथ मिल ही रहा है। अब हम पावर ऑन करते हैं तो यहाँ पर आपको लाइट इंडिकेटर दोनों में दिख रहे हैं कि ये चार्जिंग हो रहा है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि चार्जिंग बंद हो गया है? तो दोस्तों ऑटोमेटिकली जब चार्जिंग हो जाएगा तो ये अपने आप को पावर कट ऑफ कर देता है और यहाँ पर आपको इंडिकेशन बंद हो जाएगा। मतलब आप जब भी चार्जिंग पॉइंट देखें तो आपको इतना ख्याल करना है कि देखना है कि लाइट बंद हो गई है, मतलब चार्जिंग ख़त्म हो चुका है और आपको डिवाइस को कर लेना है, निकाल लेना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चार्जिंग का। चलिए दोस्तों बात बाकी की बातें जो है चार्जिंग में निकालने के बाद करते हैं। दूसरा डिवाइस भी दोस्तों full charge हो चुका है, लाइट बंद हो चुकी है। छः बज के ग्यारह मिनट पे मैंने इनको लगाया था और अभी सवा आठ जैसे बज रहे हैं, मतलब कि दो घंटे मेरे ख्याल से इनको full charge होने में लगते हैं। अब दोस्तों full charge होने के बाद जो है ये तकरीबन मैंने दोस्तों इनकी शूटिंग में मैंने इसको इस्तेमाल किया है तो तकरीबन पूरा दिन आराम से चल जाते हैं। मैंने सुबह ग्यारह बारह बजे से लेकर रात के दस बजे तक शूटिंग की है, कंटिन्यूस नहीं लेकिन आधा घंटा आधा घंटा करके ऐसे पाँच से छः सेटअप की मैंने शूटिंग्स की है। तो मतलब कि तकरीबन चार घंटे तक ये आराम से बैटरी लाइफ इनकी चल जाती है। चार घंटे आप गिन सकते हैं, कंटिन्यूअस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर होने वाली कॉमन मिस्टेक मैं आप लोगों को बताता हूँ, मेरे साथ भी हो चुकी है ताकि आपके साथ ना हो। कई बार आपको लगेगा कि माइक काम नहीं कर रहा है, एक्चुअल में मैंने जो कैमरा वाला माइक है वो कई बार यूज़ कर लेता हूँ, तो आपको राइट mic right wire use करना है, ठीक है। तो ये तो आप अगर कैमरा में लगाते हैं तो ठीक है। तो अब हम पहले इसको इससे कनेक्ट करेंगे दोस्तों और इसके बाद जो है फ़ोन से कनेक्ट करते हैं। मैंने इस रिसीवर में पूरी तरीके से इसको लगाना है। अगर ये थोड़ा सा हल्का सा ऊपर भी होगा तो कई बार वॉइस नहीं ट्रांसफ़र होती, इसलिए इसको पूरी तरीके से आपको अंदर फिट करना है। इसके बाद हमने इसको लगा लिया, इसको हम हमारे Vivo T1 में लगाएंगे, ठीक है, और आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से लगता है। इस मोबाइल का रिव्यू भी बहुत जल्द दोस्तों आने वाला है। बारह तेरह हज़ार रुपये में दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट प्रिंट आपको ऑन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाता है दोस्तों, प्लस एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है। तो इस बजट में आपको ये फ़ोन बेस्ट है मेरे ख्याल से। कैमरा इसका दोस्तों ऑर्डिनरी है बिकॉज ये मेरा बैकअप फ़ोन है, तो यहाँ पर हम इसको लगा देंगे, देखिए, ठीक है, तो ये लग गया ऐसे। अब चलिए दोस्तों आ, हम कैमरा टेस्ट करते हैं और आपको माइक बताते हैं कि माइक की वॉइस कैसी है। अब दोस्तों देखिए, माइक जो है मैंने यहाँ पर ले लिया है और अभी ऊपर आप देख सकते हैं कि पंखा चालू है, तो कैसा वॉइस आ रहा है। अब जो आवाज़ सुन रहे हैं, अभी तक की आवाज़ मोबाइल से थी, अब जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो ये माइक से है। और याद रहे माइक को दोनों को ऑन करना है आपको। जो मेरे हाथ में जो रिसीवर है उसको भी कई बार मैं गलती करता हूँ कि ये ऑन करना या वो ऑन करना भूल जाता हूँ, और बंद भी करना है वरना बैटरी ड्रेन आउट हो जाएगी, कंटिन्यू चालू भी नहीं रखना है। तो ये ऑन ऑफ करना थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं मेरे हाथ में आ चुका है और मैं माइक आप लोगों को बता रहा हूं कि इसमें माइक का वॉल्यूम लेवल भी दिया हुआ है। तो हम वॉल्यूम लेवल एक के बाद एक करके दबा के देखते हैं। हेलो वन टू थ्री, अब दूसरी बार कर रहा हूं मैं, हेलो वन टू थ्री। अब तीसरी बार क्लिक करके बोल रहा हूं मैं, हेलो वन टू थ्री। तो ये तीन लेवल के दोस्तों माइक है। आई डोंट नो अभी ये कौन से लेवल पे है, ये इसमें पता नहीं चल सकता, लेकिन आपको थोड़ा सा आइडेंटिफाई करना होगा कि ये कौन से लेवल पे अभी रखा हुआ है आपका, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब इसकी डिस्टेंस का हम ट्राई करते हैं कि कितने डिस्टेंस तक ये चल रहा है। अभी आप वॉइस सुन रहे हैं वो पंखे के साथ सुन रहे हैं, तो अभी फैन ऑफ करके भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि फैन ऑफ करके कैसी आवाज़ होती है। आप इसको यहाँ पर लगा भी सकते हैं और इसके अंदर Lavalier mic है तो इसको पॉकेट में नीचे रख दीजिए और Lavalier mic को आप यहाँ पर कर सकते हैं अपने अंदर से निकाल के, तो काफ़ी कन्वीनियंट है। और मैंने कैसे पकड़ा हुआ है माइक आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये आप देखिए, ये जो है इस तरीके से मैं इसको हाथ में होल्ड करके मोबाइल को भी होल्ड कर लेता हूँ ताकि जो है आप लोग आसानी से इसे पकड़ सकता हूँ मैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब आपको डिस्टेंस से कैसी इसकी आवाज़ है, कितनी दूरी तक ये काम करता है वो आप लोगों को मैं बता देता हूं। और इसी में दोस्तों डबल का वेरिएंट भी आता है, ड्यूअल वेरिएंट आ चुका है। मेरी कंपनी से बात हुई थी, कंपनी से मैं कह रहा था कि आप डबल वाला आ, कब स्टार्ट करेंगे ड्यूअल माइक, तो उन्होंने जो दोस्तों है कि लॉन्च कर दिया है ड्यूअल माइक, तकरीबन पाँच हज़ार रुपये में आ रहा है। तो अगर आपको किसी का इंटरव्यू करना है तो वो बेटर चॉइस रहेगी। ये आपको तकरीबन पच्चीस सौ रुपये में पड़ रहा है, वो पाँच हज़ार रुपये में विदाउट डिस्काउंट। तो मैं आपको वो सजेस्ट करूंगा कि बिकॉज दो आपके पास होंगे तो शायद एक बिगड़ भी जाएगा तो दूसरा काम आएगा, और इंटरव्यू के लिए भी डबल वाला आप लोगों को काम आ सकता है। और उसमें फीचर काफ़ी अच्छा है, जो रिसीवर है वो काफ़ी अच्छा एज अ मोबाइल होल्डर भी दिया गया है, तो आपको कोई दिक्कत की बात नहीं, उसको डायरेक्टली आप जो है अपने ट्राइपॉड पे या गिम्बल पे फिक्स कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब डिस्टेंस का आ, हम टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं लगभग 30 फुट की दूरी पर हूँ, 30 फीट की दूरी पर यहाँ से हूँ। बीच में पहला बेडरूम है, फिर दूसरा बेडरूम है मतलब हॉल है, और तीसरा बेडरूम है मतलब सेकंड बेडरूम यहाँ पर है। तकरीबन 15 आप कह सकते हैं जो टाइल्स है उससे मैंने ये अनुमान लगाया है। एक टाइल्स की फीट जो है 2 फीट है, मतलब मैं 30 फीट की दूरी पर आप लोगों को यहाँ दिख रहा हूँ। मुझे नहीं पता वॉइस कैसी आ रही है और कौन से लेवल पे अभी वॉइस है। तो ये हमारा 30 फुट की दूरी पर हुआ। अभी हम थोड़ा सा ट्राई करके 100 फीट की दूरी पर जाने की ट्राई करते हैं, उसके लिए हमें नीचे गार्डन में चलना होगा। तो दोस्तों मैं और मेरी बेटी अल्लू हम पार्किंग में आ गए हैं। अभी मैं 30 फुट की दूरी पर हूं और मैं पीछे थोड़ा सा जाता हूं और आप लोगों को बता जाता हूं, एक पिलर से दूसरे पिलर के बीच की दूरी जो है वो तकरीबन 15 से 17 फीट फीट है। तो अब हम 45 फीट की दूरी पर जाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए अब मैं आ चुका हूँ 45 फीट की दूरी पे। I don't know कि कैसे आवाज़ आ रहा है। अब हम इस 45 फीट की दूरी से दूर जाते जा रहे हैं और अब हम पहुंच चुके हैं 60 फीट की दूरी पर। टोटल इस वॉल से उस वॉल की दूरी जो दोस्तों है वो 150 फीट की है। अब दोस्तों हम तकरीबन 75 फीट दूर आ चुके हैं। अगर हो सके तो मैं कहूँगा कि जूम कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को दिखाई दे। 75 फीट से दोस्तों हम आ चुके हैं 90 फीट की दूरी पर, ठीक है। 90 फीट से भी थोड़ा दूर जाते हैं दोस्तों, देखते हैं यहाँ पर हमारे हो गए 105 फीट। 105 से थोड़ा दोस्तों चलते हैं तो यहाँ पर हमारे हो जाते हैं 120 फीट। और यहाँ से आगे मैं जा रहा हूँ, I don't know आवाज़ पहुँच रही है नहीं पहुँच रही है दोस्तों। यहाँ पर हम 150 फीट पूरे कर लेते हैं, ऑलमोस्ट 150 फीट से ज़्यादा की दूरी है यहाँ पर। और अगर थोड़ा है तो मैं ट्राई कर लेता हूँ कि क्या ये 160 फीट की दूरी भी कवर कर रहा है। तो 160 फीट की दूरी पर अभी मैं हूँ। तो दोस्तों मुझे वॉइस सुना, मैंने चेक किया, 160 फीट तक वॉइस जो है क्लियर आ रहा है। कहीं कहीं बीच में ब्रेक हो रहा है जब हम चल रहे हैं, लेकिन जब हम स्टेबल होते हैं तो वॉइस क्लियर आ रही है। मतलब 200 फीट आई थिंक सो कि इसकी डिस्टेंस होगा, 200 फीट इज़ इनफ। इससे ज़्यादा लोगों को यूज़ करने की ज़रूरत भी नहीं होती नॉर्मल कंडीशन में। अब दोस्तों एक और चीज़ का हम टेस्ट करना चाहेंगे। मैं चलते चलते इस वॉल के पीछे चले जाऊंगा और कैमरामैन से कहूंगा कि इस वॉल के इस गाड़ी के पास ये कैमरामैन आ जाए और मैं इसके पीछे चले जाता हूं और देखते हैं कि क्या वॉल के पीछे जा रहे हैं तब भी आप लोगों को आवाज़ आ रही है। तो अभी मैं दोस्तों पूरी तरीके से दो वॉल के पीछे हूं, उस पार्किंग के बिल्कुल पीछे, और आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है अभी पता नहीं है, मैं चेक करूंगा फिर पता चलेगा। तो काफ़ी अच्छा mic है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी मुझे लग रही है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये रिव्यू आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में। तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।